Hi everyone, India news sports के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है और मैं आपके साथ अनुष्का नामदेव। मैं जानती हूँ कि आज आप बहुत सभी खुश होंगे क्योंकि आज इंडिया ने जो है सीरीज अपने नाम कर लिया है। जी हाँ, बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी इंडिया ने अपने नाम कर ली है, जिससे सभी फैंस बहुत खुश हैं। लेकिन अगर आपका अभी मैं ध्यान Syed Mushtaq Ali Trophy यानी कि T20 league जो खेली जा रही है उसके बारे में बताना चाहती हूँ। देखिए, आज जो मुकाबला हुए हैं उसमें दिल्ली और पुडुचेरी के बीच में मुकाबला हुआ है और वहीं दूसरी तरफ देखें तो हरियाणा और केरला के बीच में मुकाबला हुआ है। देखिए, हरियाणा और केरला के मुकाबले की बात करें तो हरियाणा ने 4 रन से जीत हासिल करी है। देखिए, हरियाणा का स्कोर था 158 यानी कि 6 विकेट पर 158 रन और वहीं केरला का स्कोर था 194 यानी कि 6 विकेट पर 194 का रन। तो वहीं आपको बताते हैं केरला के जो कुछ प्लेयर्स जो केरला जीत हासिल क्यों नहीं कर पाई। इसमें हम आपको प्लेयर्स के नाम बताते हैं। देखिए, sreesanth जो थे काफी लंबे समय के बाद उन्होंने भारतीय cricket जमीन पर जो है वापसी की है और लगातार दूसरे मैच पर भी उनकी जो गेंद थी उस पर बहुत धुनाई हुई है। और वही बात करते हैं दूसरे sanju Samson जो राजस्थान रॉयल्स के खिलाड़ी हैं, जिन्होंने आईपीएल में काफी अच्छा परफॉर्म किया था, लेकिन इस बार वो केरला की टीम में अपनी टीम को जीत नहीं हासिल करवा सके। 51 रन का स्कोर खड़ा करा sanju Samson ने। वहीं तीसरे खिलाड़ी की बात करें सचिन बेबी नाम है इनका, वो इस बार केरला की टीम में काफी महंगे साबित हुए हैं। जी हाँ, 68 रन का स्कोर खड़ा करा था सचिन बेबी ने। अब वही बात करते हैं जीतने वाली टीम यानी कि हरियाणा, जिन्होंने 4 रन से जीत हासिल करी है। हरियाणा टीम की बात करें तो उसमें shivam Chauhan जिन्होंने 59 रन का स्कोर खड़ा करा और इसमें उन्होंने चौके और छक्कों की बरसात से जो है टीम को जीत हासिल करवा दी। देखिए, चौके इनके 6 चौके थे और 2 छक्के थे, जिसके दम पर उन्होंने अपनी टीम को जीत दिलवाई। और वहीं दूसरे खिलाड़ी मैं बात कर रही हूँ Rahul tewatia की। देखिए, Rahul tewatia का परफॉर्मेंस तो आप सभी जानते होंगे, जिन्होंने आईपीएल में न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटी पर भी क्वेश्चन मार्क लगा दिया था। जी हाँ, Rahul tewatia ने इस बार 41 रन का स्कोर खड़ा करा, जिसमें 2 चौके और 2 छक्के थे। देखिए, दोनों ही प्लेयर्स जो है वो काफी किफायती साबित हुए हैं, जिनके योगदान से हरियाणा टीम ने 4 रन से जीत हासिल करी। अब वही बात करते हैं दूसरे मुकाबले की यानी कि Delhi Vs Puducherry, जिसमें दिल्ली ने 110 रन से जीत हासिल करी। देखिए, पुडुचेरी जो है इस बार जो है अपना बल्ला नहीं आजमा पाई, जिसमें उन्होंने सिर्फ 82 रन का स्कोर खड़ा करा और हार का सामना किया। वही बात करते हैं अब दिल्ली की टीम की, जिसमें देखिए कुछ प्लेयर्स ऐसे थे जिसमें ishant sharma और shikhar dhawan थे, वो इस बार नहीं खेले, जिससे हमारे दर्शक काफी निराश नजर आए। लेकिन उनकी कमी जो है पूरी करी है शिवांक वशिष्ठ ने, जिन्होंने 4 विकेट चटकाए और साथ ही साथ केकेआर के खिलाड़ी है nitish rana. देखिए, nitish rana भी इस बार नहीं टिके क्योंकि वो 0 पर आउट हो गए थे। और इसी के साथ हम बात करते हैं जिसने टीम को हिम्मत दिलाई, जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ हिम्मत सिंह की, जिन्होंने 53 रन के स्कोर से यानी कि 6 चौके और 2 छक्के की मदद से अपनी टीम को जीत हासिल करवाई। जी हां, दिल्ली की टीम ने 110 रन से जीत हासिल करी हिम्मत सिंह की हिम्मत से। और वहीं बात करते हैं दूसरे खिलाड़ी क्षितिज शर्मा की, जिन्होंने 65 रन का स्कोर खड़ा करा। तो देखिए, nitish rana तो 0 पर आउट हो गए, लेकिन आईपीएल में केकेआर की तरफ से वो खेले थे, उन्होंने काफी अच्छा परफॉर्म किया था। वहीं बाकी दो खिलाड़ियों की बात करें यानी कि क्षितिज और हिम्मत सिंह, जिनकी योगदान से दिल्ली की टीम ने आज स्कोर खड़ा करा 110 और उसी के साथ दिल्ली की टीम ने जीत हासिल करी। तो यही थे आज के मुकाबले Syed Mustaq Ali trophy यानी कि T20 league के, जिसमें हमने आपको चमकते हुए खिलाड़ी जिन्होंने अपनी टीम को जीत हासिल करवाई। तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। साथ ही साथ हमारे चैनल India News Sports को सब्सक्राइब करना ना भूलें।